नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार से किया जाता है। दोस्तों, हम सबों को मालूम है कि राष्ट्रपति एक बड़ा ही संवैधानिक पद है। राष्ट्रपति भारत का राज्य प्रमुख होता है। और दोस्तों, हम यह भी जानते हैं कि भारत का प्रथम नागरिक होता है और राष्ट्र की एकता, अखंडता एवं सुदृढ़ता का प्रतीक होता है। दोस्तों, हम आज इस वीडियो में राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित मुख्य तथ्यों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि राष्ट्रपति के चुनाव के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए। हम यह भी देखेंगे कि चुनाव में मतदाता कौन होते हैं, वोट कौन देते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम सबों को मालूम है कि इस चुनाव में आम लोग तो हिस्सा लेते नहीं हैं। फिर प्रश्न ये उठता है कि आखिरकार इस चुनाव में जो वोट डालते हैं वो कौन होते हैं, आखिरकार मतदाता कौन होते हैं। दोस्तों, हम इस वीडियो में यह भी देखेंगे कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के चुनाव में क्या स्थिति है। जी हाँ दोस्तों, नवगठित जम्मू कश्मीर जो नया नया केंद्र शासित प्रदेश के रूप में उभर कर आया है, क्या इस चुनाव में हिस्सा ले पाएगी या नहीं ले पाएगी, या उसकी क्या स्थिति है, इस विषय में हम इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों, अनुच्छेद चौवन के विषय में हम बात करेंगे। हम इसमें यह भी देखेंगे वोट या मतों का मूल्य कैसे निकाला जाता है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली क्या होती है, एकल संक्रमणीय मत प्रणाली क्या होती है, और दोस्तों अंत में इन सारी प्रक्रिया को एक उदाहरण के माध्यम से समझेंगे और देखेंगे कि राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार से होता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रपति के पद हेतु क्या योग्यता है? दोस्तों, कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में तभी खड़ा हो सकता है जब वह व्यक्ति भारत का नागरिक होगा, वह व्यक्ति 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने योग्य हो। यदि वह व्यक्ति लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने योग्य नहीं है तब वह राष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ सकता है। राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए एक शर्त यह भी है कि वह किसी लाभ के पद पे नहीं बना हुआ हो, किसी भी लाभ के पद पे नहीं बना हो। यहाँ पे दोस्तों हम एक बात क्लियर कर दें कि एक वर्तमान राष्ट्रपति अथवा उपराष्ट्रपति, किसी राज्य का राज्यपाल और संघ अथवा राज्य का मंत्री किसी के लाभ के पद पे नहीं माना जाता है। दोस्तों, राष्ट्रपति के चुनाव की एक शर्त यह भी है कि उसके 50 प्रस्तावक एवं 50 अनुमोदक होने चाहिए। अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये प्रस्तावक और अनुमोदक क्या है। दोस्तों, हम सबों को मालूम है कि राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है और ये प्रस्तावक और अनुमोदक जो हैं वह इसी निर्वाचक मंडल का हिस्सा होते हैं।
तो दोस्तों, किसी भी व्यक्ति के लिए यह शर्त है कि वह राष्ट्रपति का चुनाव में तभी खड़ा हो सकता है जब उसके 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होंगे। ये प्रस्तावक और अनुमोदक जो हैं, लोकसभा के भी हो सकते हैं, राज्यसभा के भी हो सकते हैं या फिर किसी राज्य के विधायक होंगे। तो ये शर्त है राष्ट्रपति के चुनाव के लिए। और दोस्तों, इस चुनाव में हिस्सा लेने के लिए एक शर्त यह भी है कि भारतीय रिजर्व बैंक में उस व्यक्ति को पंद्रह हज़ार रुपये की जमानत राशि को जमा करनी होती है। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह हज़ार रुपये। ये राशि जमानत के रूप में एक सिक्योरिटी मनी के तौर पे भारतीय रिजर्व बैंक में जमा होती है। ये इसलिए जमा हो किया जाता है ताकि इस चुनाव में जो व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा ले रहे हैं वह पूरे मन से, पूरी कर्मठता के साथ हिस्सा ले सके। इस भीड़ को कम करने के लिए यह नियम बनाया गया है। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा लेता है और पंद्रह हज़ार रुपये की जमानत राशि भारतीय रिजर्व बैंक में जमा कराता है, यदि वह कुल डाले गए वोटों का एक बटा छः भाग प्राप्त करने में असमर्थ होता है तो यह जमानत जब्त कर ली जाएगी। कहने का तात्पर्य दोस्तों यह है कि मान लिया जाए कि साठ वोट हैं तो साठ वोट में से कम से कम उसको दस वोट आने ज़रूरी है, नहीं तो ये जमानत राशि जो है वो जब्त कर लिया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे एक बात और क्लियर कर दूँ कि उन्नीस सौ संतानवे से पहले ये जमानत राशि ढाई हज़ार रुपये की थी एवं प्रस्तावक एवं आमोदकों की जो संख्या थी वह दस दस थी। उन्नीस सौ संतानवे में ये नियम लाया गया कि जो राशि है वो पंद्रह हज़ार रुपये होगी और प्रस्तावक एवं आमोदकों की संख्या पचास पचास होगी। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि ये मतदाता कौन होते हैं जो राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा लेते हैं, राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करते हैं। आखिरकार ये मतदाता कौन होते हैं? आम लोग तो वोट देते नहीं हैं, हम तो वोट देने जाते नहीं हैं, तो फिर ये मतदाता होते कौन हैं? राष्ट्रपति का चुनाव तो होता है, राष्ट्रपति तो बन जाते हैं, पर ये मतदाता कौन है ये देखते हैं। दो, दोस्तों, इस मतदान में भाग लेने वाले जो सदस्य हैं वो होते हैं संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि संसद के दो सदन हैं, लोकसभा एवं राज्यसभा। तो जो लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य हैं वो राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा लेते हैं। राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य हैं, वो भी इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं। और दोस्तों, दो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली व पांडुचेरी भी इस निर्वाचन प्रक्रिया का हिस्सा हैं, वो भी इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं। दोस्तों, इस निर्वाचन प्रक्रिया में कुछ ऐसे भी सदस्य हैं जो कि भाग लेने में असमर्थ होते हैं। वो सदस्य हैं संसद के दोनों सदनों, लोकसभा और राज्यसभा के मनोनीत सदस्य। जी हाँ दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि संसद के जो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा, उसमें कुछ ऐसे भी सदस्य होते हैं जिनका चुनाव नहीं होता है, उनका जो सिलेक्शन होता है वो राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। तो जो मनोनीत सदस्य हैं वो इस चुनाव प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं। राज्य विधानसभा के मनोनीत सदस्य भी इस प्रक्रिया में भाग लेने में असमर्थ होते हैं। दोस्तों, हमारे देश में कुछ ऐसे भी स्टेट्स हैं, कुछ ऐसे भी राज्य हैं जहाँ पे द्विसदनीय विधायिका होती है। कहने का मतलब कि एक विधानसभा होती है और एक विधान परिषद होता है। तो जो विधान परिषद के सदस्य होते हैं, चाहे वो निर्वाचित सदस्य हो या मनोनीत सदस्य हो, इस प्रक्रिया में भाग नहीं लेंगे। केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली व पांडुचेरी के मनोनीत सदस्य इस प्रक्रिया में भाग नहीं लेंगे। और दोस्तों, एक बात और क्लियर कर दूँ कि जो सभा विघटित हो चुकी हो, जो सभा भंग हो चुकी हो, वो इस प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं। जैसे लोकसभा और राज्यसभा है, हम सभी जानते हैं राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है, लेकिन लोकसभा तो भंग होती है। तो जब लोकसभा भंग हो जाती है तो उसके कोई भी सदस्य, चाहे वो निर्वाचित हो या मनोनीत हो, इस प्रक्रिया में भाग नहीं लेंगे। दोस्तों, अब हमारे सामने एक समस्या उठती है जम्मू कश्मीर की स्थिति के विषय में। दोस्तों, अगस्त 2019 में जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश के रूप में उभर कर आया है। अब प्रश्न ये उठता है कि जब केंद्र शासित प्रदेश बन गया, तब क्या जम्मू कश्मीर भारत के राष्ट्रपति के होने वाले चुनाव में हिस्सा ले पाएँगी या नहीं? तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस विषय में। दोस्तों, इस विषय में बात करने से पहले हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवन पे एक नज़र डालते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवन यह कहता है कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाएगा और निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाएगा जिसमें संसद के दोनों सदनों के सदस्य होंगे और सभी राज्यों के विधानसभा के सदस्य होंगे एवं राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली और केंद्र शासित प्रदेश पांडुचेरी की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य इसमें हिस्सा लेंगे। अब दोस्तों, अनुच्छेद चौवन ये कहता है कि इसमें राष्ट्रपति का चुनाव जो होगा एक निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाएगा, जिसमें शामिल कौन-कौन होंगे? संसद के दोनों सदनों के सदस्य, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली पांडुचेरी के निर्वाचित सदस्य। तो यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश जो है जम्मू कश्मीर, उसका कहीं पे जिक्र नहीं किया गया है। तो फिर हम कैसे श्योर हो सकते हैं कि यह भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा ले पाएगी? दोस्तों, एक घटना पे हम नज़र डालते हैं। एक छात्र ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से एक आरटीआई के माध्यम से एक प्रश्न पूछा था कि क्या नवगठित केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर इस निर्वाचक मंडल का हिस्सा होंगे अथवा नहीं। उन्होंने एक लिस्ट मांगी थी कि वो सारे स्टेट्स के बारे में उन्होंने उसका लिस्ट मांगा था, वो सभी केंद्र शासित प्रदेशों का कि जो कि इस निर्वाचक प्रक्रिया में भाग लेंगे। तो इसके जवाब में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, चुनाव आयोग ने जवाब दिया कि इस संदर्भ में जानकारी के लिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवन को देखें। अब अनुच्छेद चौवन में इस बात का कहीं जिक्र है ही नहीं कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर इसका हिस्सा होगा अथवा नहीं होगा। मतलब कि कहने का तात्पर्य यह है कि स्पष्ट रूप से कुछ भी नहीं हो सका है कि जम्मू कश्मीर भाग लेगी अथवा नहीं। अब दोस्तों, अगर जम्मू कश्मीर को राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा लेना होगा तो उसके लिए एक संवैधानिक संशोधन की आवश्यकता होगी। संविधान के अनुच्छेद चौवन में जिस उल्लेखित जो निर्वाचक मंडल है उसमें नए सदस्य को शामिल करने के लिए एक शर्त है कि संसद में दो तिहाई बहुमत और 50 प्रतिशत से अधिक राज्यों द्वारा अनुसमर्थन होना चाहिए। यदि संसद के दो तिहाई बहुमत मिलती है और 50 प्रतिशत से अधिक राज्यों द्वारा समर्थन मिलता है तो फिर इसको अनुच्छेद चौवन में शामिल किया जा सकता है। दोस्तों, एक बात और बता दें कि उन्नीस सौ बानवे में सत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार दिल्ली व पांडुचेरी को इस निर्वाचन प्रक्रिया में, इस निर्वाचन मंडल में, निर्वाचक मंडल में शामिल किया गया था। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं राष्ट्रपति चुनाव में जो उम्मीदवार होते हैं उनको जो वोटिंग मिलता है उन वोट्स के वैल्यू कैसे निकाले जाते हैं। यहाँ पे एक, एक बात बता दिया जाए दोस्तों कि राष्ट्रपति चुनाव में जो उम्मीदवार होते हैं उनको जो वोट्स मिलते हैं उनके वोट्स की गिनती नहीं होती है, उनके मतों का मूल्य निकाला जाता है, उनके वोट्स की वैल्यू को निकाली जाती है और तब जा कर के डिसाइड होता है कि विजयी कौन है। इसमें विधायक के मत का मूल्य निकालना है तो जिस भी विधायक के मत का मूल्य निकालना है, उस राज्य की जो कुल जनसंख्या है, उस अमाउंट को उस राज्य में कितने विधायक हैं, उस अमाउंट से डिवाइड करना होगा और जो कुल राशि आएगी उसको एक बटा एक हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे। दोस्तों, यहाँ पे एक सवाल उठता है कि एक बटा एक हज़ार से मल्टीप्लाई करने का क्या औचित्य है? राज्य की कुल जनसंख्या समझ में आती है कि अलग-अलग राज्य की अलग-अलग जनसंख्या होगी, अलग-अलग राज्यों में विधायकों की संख्या भी अलग-अलग होगी, बट एक बटा एक हज़ार जो एक सेम अमाउंट है, इस अमाउंट को तो सभी विधायकों के वैल्यू को निकालने में गुना किया जा रहा है, मल्टीप्लाई किया जा रहा है, तो फिर क्या औचित्य है एक बटा एक हज़ार का? तो दोस्तों, इसका सिंपल सा औचित्य यह है कि किसी भी राज्य की जनसंख्या एक बहुत बड़ी अमाउंट है, एक बहुत बड़ी राशि होती है। उस राशि में राज्य के कुल विधायकों की एक सीमित संख्या से यदि हम डिवाइड करेंगे तो एक बहुत बड़ी राशि बनकर आएगी। तो वो राशि उसको याद रखने में या फिर डेटा जनरेट करने में मुश्किल का सामना होगा। तो उस समस्या से बचाव करने के लिए उसको एक हज़ार से डिवाइड किया कर दिया जाता है, ताकि जो देखने में राशि लगे वो छोटी लगे और कोई औचित्य नहीं है। दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ और बता दें कि हम हम सबों को मालूम है कि राज्य की जनसंख्या होगी, किसी भी राज्य का सेम नहीं होगा, अलग-अलग राज्यों की जनसंख्या अलग-अलग होगी। तो जो राज्य की जनसंख्या अलग होगी, इसका मतलब ये है कि सभी विधायकों के वोट्स की वैल्यू भी अलग-अलग होंगे। सारे स्टेट्स के जो विधायक होंगे, अगर एक ही स्टेट्स के विधायक हैं तो वो तो सेम होगा उनका वैल्यू, क्योंकि कि हम यहाँ पे किसी एक विधायक के वैल्यू को उस स्टेट के विधायक के वोट के वैल्यू को निकाल रहे हैं। बट अगर दूसरे स्टेट से कंपेयर करें तो वो डिफरेंट भी हो सकता है, मे बी सेम भी हो सकता है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि एक विधायक जो बिहार का है, कोई दूसरा विधायक राजस्थान का है, पंजाब का है, कहीं और का है, तो उसका वोट्स का वैल्यू सेम आएगा। वो जनसंख्या के अनुपात के अनुसार है। और दोस्तों, ये जो राज्य की कुल जनसंख्या है, अब ये सवाल उठता है कि राज्य की जनसंख्या है वो कब की डिसाइड की जाएगी। राज्य की जनसंख्या जो है 1971 में जो जनगणना हुई है उसके अनुसार यहाँ पे डेटा जनरेट करने के लिए 1971 की जनगणना को रेफर करेंगे। मतलब कहने का मतलब ये है कि 1971 में राज्य की जो जनसंख्या होगी उसी जनसंख्या के हिसाब से विधायकों की वोट्स की वैल्यू निकाली जाएगी। तो ये दोस्तों इस प्रकार से एक विधायक के मत का मूल्य निकाला जाता है। अब सांसद के मत का मूल्य कैसे निकाला जाता है? इसमें सभी राज्यों के विधायकों के मतों के मूल्य को निर्वाचित सांसदों की संख्या से भाग दिया जाता है। यहाँ पे सभी राज्यों के विधायकों के मतों का मूल्य कहने का मतलब इसमें सभी राज्य भी आ जाएँगे और जो दो केंद्र शासित प्रदेश इसमें हिस्सा लेते हैं वो भी इसमें आ जाएँगे, मतलब 28 प्लस 2, उसको निर्वाचित सांसदों की संख्या से भाग देना होगा और जो राशि आएगी वो एक सांसद के मत का मूल्य होगा।
दोस्तों, राष्ट्रपति चुनाव में निर्वाचित होने के लिए एक आवश्यक मतों का भाग प्राप्त करना अनिवार्य होता है उम्मीदवार के लिए। उसमें कुल वैध मत को भाग देना होता है निर्वाचित होने वाले कुल उम्मीदवारों की संख्या प्लस एक से, और जो राशि आती है उसमें एक को ऐड करना पड़ता है, प्लस वन किया जाता है। इस चीज़ को सिंपल सी भाषा में समझा जाए तो हम सबों को मालूम है कि अगर राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा है तो निर्वाचित होने वाले उम्मीदवार एक ही होंगे। भारत का राष्ट्रपति एक ही होता है, दो चार पाँच नहीं होता है, एक ही राष्ट्रपति होता है। तो जो कुल वैध मत हैं उसमें सिंपली आप दो से डिवाइड कर दीजिए और उसमें एक जोड़ दीजिए, ये वैल्यू निकल जाएगा कि राष्ट्रपति के चुनाव में अगर कोई उम्मीदवार है वो विजय तभी होगा जब कुल वैध मतों को दो से भाग देने के बाद उसमें एक जोड़ने के बाद जो राशि आएगी अगर वो प्राप्त कर लेती है तो वो विजयी होगा, अन्यथा वो विजयी नहीं हो पाएगा। दोस्तों चलिए बात करते हैं ये आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली क्या होती है। दोस्तों आप सबों को मालूम होगा कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव जो होता है आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार होती है। तो अब ये आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली जो है वह क्या है? दोस्तों, वोट डालने वाले सांसदों और विधायकों के मतों की जो प्रमुखता होती है वो अलग-अलग होती है और इसे वेटेज भी कहा जाता है। वेटेज, दो राज्यों के विधायकों के वोटों का जो वेटेज है वो अलग-अलग होता है। दो राज्यों के विधायकों के वोटों का वेटेज अलग-अलग होता है और यह वेटेज राज्य की जनसंख्या के आधार पर तय किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि यह जो वेटेज है वह राज्य की जनसंख्या के आधार पर तय की जाती है। मतलब कि किसी राज्य की जो जनसंख्या होगी उसके अनुसार तय किया जाएगा वेटेज, और यह वेटेज जिस तरीके से तय किया जाता है उससे हम आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली कहते हैं। और इसी आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के तहत राष्ट्रपति का चुनाव होता है। दोस्तों, राष्ट्रपति के चुनाव की एक और प्रक्रिया है एकल संक्रमणीय मत प्रणाली। एकल संक्रमणीय मत प्रणाली में मतदाता क्या होता है कि वोट तो एक ही देता है, किंतु वह कई उम्मीदवारों को अपनी प्राथमिकता के आधार पर वोट देता है। मतलब कि बैलेट पेपर पर यह यह बताता है कि उसकी पहली पसंद, दूसरी पसंद, तीसरी पसंद, चौथी पसंद, इस टाइप से वो अपने पसंद को बताते रहता है। मतलब बैलेट पेपर पे एक फॉर्मेट बना हुआ होता है कि ये प्रत्याशी हैं और ये उम्मीदवार, ये वरीयता है। मतलब अगर प्रत्याशी मान लिया जाए कि कोई ए बी सी डी तीन चार प्रत्याशी खड़े हैं, तो कोई भी उम्मीदवार खड़ा है ए बी सी, यदि उसको कोई वोट देने के लिए आएगा तो वो वोट तो एक ही देगा, बट उसमें क्या है अपने ऑप्शंस वो दिखाएगा, अपनी वरीयता को दर्ज करेगा कि वो फर्स्ट प्रायोरिटी पे किसको वोट देना चाहता है, सेकंड प्रायोरिटी पे किसको देना चाहता है, थर्ड प्रायोरिटी पे किसको और फोर्थ प्रायोरिटी पे किसको देना चाहता है।
एकल संक्रमणीय मत प्रणाली इसलिए कहा गया कि यदि वोट्स की जो वैल्यू की काउंटिंग होती है, गिनती होती है, तो उसमें क्या होता है कि जो लास्ट, जो अगर सपोज फर्स्ट प्रायोरिटी, फर्स्ट प्रथम वरीयता वाले वोटों की काउंटिंग हो रही है, तो उसमें जो प्रथम वरीयता वालों में कि जो जिसको सबसे कम वोट मिलते हैं वो क्या है कि इस राउंड से अलग हो जाते हैं, वो हार जाते हैं और उनके जो सेकंड वरीयता वाले जो वोट्स होते हैं बाकी के उम्मीदवारों में स्थानांतरण हो जाते हैं। इसीलिए इसको एकल संक्रमणीय मत प्रणाली कहा जाता है। आइए दोस्तों, अब देखते हैं एक उदाहरण के माध्यम से हम इस पूरी प्रक्रिया को समझने का प्रयास करते हैं। माना कि चार उम्मीदवार हैं ए बी सी डी। आप नाम चाहे कुछ भी दे दीजिए, राम रहीम सलीम करीम कुछ भी दे दीजिए। हमने यहाँ पे सुविधा के लिए ए बी सी डी दिया है। अब यहाँ पे मान लिया जाए कि सौ मतदाता हैं, हमने सुविधा के लिए ये सिलेक्ट किया है कि सभी के सभी सांसद हैं, वो चाहे विधायक भी हो सकते हैं, सांसद भी हो सकते हैं, लेकिन क्या है कि ये वोट्स की वैल्यू निकालने में थोड़ा कॉम्प्लिकेशन हो जाएगा और आपको समझाने में थोड़ा असुविधा हो जाएगा। तो इस वजह से हमने यहाँ पे सभी के सभी सांसद को सिलेक्ट किया है। तो मान लिया जाए चार उम्मीदवार हैं और सौ मतदाता हैं। अभी जब कोई मतदाता मत देने के लिए जाता है तो उसे एक मतदान पर्ची दिया जाता है राष्ट्रपति के चुनाव के लिए। उसमें क्या है, प्रत्याशियों के नाम लिखे होते हैं, वो A B C D E F जो भी है उसमें प्रत्याशी के नाम लिखे होते हैं और उसके नेक्स्ट कॉलम में एक वरीयता दिया हुआ होता है। मतलब कि यदि कोई मतदाता मतदान के लिए पहुंचता है तो उसको वोट तो एक ही देने होते हैं, पर्ची एक ही मिलता है, लेकिन क्या है कि वो सभी के वरीयता, जितने भी कॉलम हैं, जितने भी प्रत्याशी हैं, उन सभी के सामने अपनी वरीयता को दर्ज करनी होती है कि वो फर्स्ट प्रायोरिटी पे किसको सिलेक्ट करता है, सेकंड प्रायोरिटी पे किसको, थर्ड प्रायोरिटी पे किसको, और इस तरह से जितने प्रत्याशी हैं उतनी वरीयता उसको दर्ज करनी होती है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि मान लिया जाए कि प्रथम वरीयता की जो वोट वोट्स की काउंटिंग हो रही है, अगर प्रथम वरीयता वालों की लिस्ट देखते हैं तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि 45 मतदाताओं ने ए को सिलेक्ट किया है, 23 ने बी को, 18 ने सी को और 14 ने डी को दिया है। अब इस प्रक्रिया में होता क्या है कि राष्ट्रपति को विजयी होने के लिए एक निश्चित मतों का भाग प्राप्त करना होता है। वो कुल डाले गए मतों का आधा जो वैल्यू आता है उसमें एक ऐड करने से जो रिजल्ट मिलता है उतने वैल्यू आने चाहिए। अभी यहाँ पे हम देख रहे हैं कि 100 सांसद ने वोट किए हैं, 100 सांसदों ने वोटिंग किया, तो 100 का आधा उसमें अगर करके एक ऐड करते हैं तो जो रिजल्ट आता है वो इक्यावन होता है।
और यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि इक्यावन वोट्स किसी ने नहीं लाए हैं। तो होता क्या है कि जब तक इक्यावन वोट्स नहीं आ जाएंगे तब तक कोई विजयी नहीं होगा। तो अभी क्या चुनाव फिर से होगा? नहीं, चुनाव फिर से नहीं होगा, लेकिन वोटों की काउंटिंग फिर से होगी। उसमें क्या होता है कि प्रथम वरीयता में जिसको सबसे कम वोट्स मिलते हैं वो इस प्रक्रिया से बाहर हो जाता है। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि डी को सबसे कम मिले हैं वोट्स, चौदह वोट्स मिले हैं, तो डी है जो इस प्रक्रिया से बाहर हो जाएगा। अब डी इस प्रक्रिया से सबसे कम मत प्राप्त करने के कारण से बाहर तो हो गया, लेकिन क्या होगा कि अभी चौदह मतदाताओं ने डी को प्रथम वरीयता दिया है, लेकिन इस चौदह मतदाताओं ने अपनी जो दूसरी वरीयता तो किसी न किसी को दिया होगा, तो वो जो दूसरी वरीयता है हम वो देख देख रहे हैं कि उसने दूसरी वरीयता ए को सात वोट दिया है, बी को चार वोट्स दिया है और सी को तीन। मतलब कि अगर दूसरी वरीयता के रूप में देखा जाए तो ए को सात बंदों ने दिया है, मतलब ये चौदह ही मतदाता हैं। ये जो चौदह मतदाता हैं जिन्होंने ए पे फर्स्ट प्रायोरिटी पे डी को जो दिया था, वही चौदह जो मतदाता हैं वो दूसरी वरीयता उसी चौदह वोट्स की देखी जा रही है। तो उसमें ए को सात वोट्स मिले हैं, बी को चार और सी को तीन वोट्स मिले हैं। तो अभी ये जो दूसरी वरीयता वाले जो वोट्स हैं वो क्या है कि जो बचे हुए प्रत्याशी हैं उनके वोट्स में ऐड हो जाएंगे। तो इस प्रकार यदि देखते हैं दूसरी वरीयता के बाद उम्मीदवारों के मतों की संख्या देखते हैं तो ए को 45 और सात डी वाले मिल गए, बी को 23 प्लस चार डी वाले मिल गए, सी को 18 प्लस तीन डी वाले। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जब दूसरी वरीयता को दूसरी वरीयता की गिनती होती है तो ए को बावन वोट मिल जाते हैं, बी को 27 और सी को 21, और विजयी होने के लिए चाहिए था इक्यावन। इस प्रकार से यहाँ पे हम देखते हैं कि जो प्रत्याशी ए है वो विजयी होता है और वो भारत का राष्ट्रपति बन जाता है। तो विजयी उम्मीदवार ये हुए और वो भारत के राष्ट्रपति बन गए। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो कैसा लगे और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.